शिवं शिवम्। जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्।
ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ये स्पिरिचुअल प्रोडक्ट्स आपको Shivaago डॉट कॉम पे ऑथेंटिक और जेन्युइन मिलेंगे।
नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि भारत में कहाँ और कितने डिटेंशन सेंटर है। और दूसरी चीज़ जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो ये बताने जा रहे हैं कि निर्वासन के वैधानिक पक्ष क्या हैं, लीगल तरीका जो है। तो भारत में डिटेंशन सेंटर तो है और बन भी रहे हैं। असम में साल 2012 में वहाँ की कांग्रेस सरकार ने तीन जिलों के अंदर ही डिटेंशन सेंटर बनाया था और ये डिटेंशन सेंटर गोलपाड़ा, कोकराझार और सिलचर के जिलों में थे और वहाँ के जेलों में बनाया गया था। आगे चलकर तीन अन्य डिटेंशन सेंटर तेजपुर, डिब्रूगढ़ और जोरहाट जिले के अंदर जेल के अंदर बनाए गए और इन सभी छह डिटेंशन सेंटर्स में कुल एक हजार अप्रवासियों को रखा जा सकता है, लेकिन इसमें रहने वालों की संख्या तय सीमा से काफी ज्यादा है। केंद्र सरकार ने द फॉरेनर्स एक्ट 1946 के सेक्शन 3(2 और फॉरेनर्स एक्ट 1948 के पारा 11(2 के तहत सभी राज्यों को डिटेंशन सेंटर बनाने का अधिकार दिया था और उसी के तहत ये डिटेंशन सेंटर बनाए गए हैं। कहाँ कहाँ पे हम आपको बता देते हैं। गोलपाड़ा मैंने आपको बताया असम ऑपरेशनल है, कोकराझार ऑपरेशनल है, सिलचर ऑपरेशनल है, डिब्रूगढ़ आसाम में ऑपरेशनल है, जोरहाट ऑपरेशनल है, तेजपुर ऑपरेशनल है, दिल्ली के लामपुर में ऑपरेशनल है, चालू है, गोवा में, अ, मापुसा ऑपरेशनल है, राजस्थान में अलवर सेंट्रल जेल वहाँ पे ऑपरेशनल है ये, फिर पंजाब में अमृतसर सेंट्रल जेल ऑपरेशनल है। अंडर कंस्ट्रक्शन में है आसाम में ही गोलपारा में, पंजाब में तरन तारन अंडर कंस्ट्रक्शन है, कर्नाटका में बेंगलुरु में, महाराष्ट्र में नेरूर में बनाया जा रहा है, वेस्ट बंगाल में न्यू टाउन और बोनागांव में बनाया जा रहा है। तो ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो ये बनाए जा रहे हैं। अब एक चीज जो अहम मुद्दा है कि भाई ये निर्वासन के क्या विधि विधान है। देखिए, विदेशी अधिनियम द फॉरेनर्स एक्ट 1946 की धारा 3(2)(c के अनुसार देश में अवैध रूप से रह रहे विदेशी नागरिकों को निर्वासित करने की शक्ति केंद्र में निहित है। संविधान का अनुच्छेद दो सौ अंठावन राज्य सरकार को भी इस तरह के कदम उठाने के लिए सक्षम बनाता है।
संविधान के अनुच्छेद 258.1 में उपबंधित है कि संविधान में किसी बात के होते हुए राष्ट्रपति किसी राज्य के सरकार की सहमति से उस सरकार को या उसके अधिकारियों को ऐसे किसी विषय से संबंधित कृत्य जिन पर संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है, सशर्त या बिना शर्त सौंप सकेगा। जनवरी उन्नीस सौ सॉरी, जनवरी 2019 जनवरी 2019 में गृह मंत्रालय द्वारा मॉडल डिटेंशन सेंटर पर एक विस्तृत मैनुअल जानकारी दी गई और जारी किया गया है, जिसका उद्देश्य जेल और डिटेंशन सेंटर के मध्य अंतर स्पष्ट करना था। तो दिल्ली के वाह क्षेत्र लामपुर में एक डिटेंशन सेंटर स्थापित किया गया है, जिसका परिचालन नियंत्रित क्षेत्रीय विदेशी पंजीकरण कार्यालय मतलब फॉरेनर्स रीजनल रजिस्ट्रेशन ऑफिस और रख रखाव दिल्ली सरकार द्वारा किया जाता है। तो अब सवाल उठता है कि डिटेंशन सेंटर क्यों आवश्यक है और दोनों में डिफरेंस क्या है और डिटेंशन सेंटर पर सुप्रीम कोर्ट का क्या रुख है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। और क्या डिटेंशन सेंटर को जेल कहा जा सकता है? तो ये चीजें हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। और क्योंकि मैं पूरा थॉरली ज्ञान दे रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको, ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, ज्ञानी तो आप लोग सब लोग हैं, तो बताना हमारा फर्ज बनता है ताकि लोग जान सकें, क्योंकि कहीं ना कहीं हर चीज़ों में मतभेद हो जाता है। तो काफ़ी रिसर्च के बाद, सारी चीज़ों को कैलकुलेट करने के बाद, सब जगह पढ़ने के बाद हम फिर वीडियो अपलोड करते हैं। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए, और हम चाहेंगे कि आप हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारे वीडियो पहुँचे। धन्यवाद।